नमस्कार दोस्तों, jassi tech में आप सबका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, सबसे ज्यादा डिमांड आजकल ये हो रही है कि सर हमें तो यही नहीं पता चलता ये प्रीमियम में और INTRINSIC VALUE में, एक्चुअल वैल्यू में फर्क क्या है, और ये थर्सडे को जब एक्सपायरी होती है तब किस तरह से हमको उन एक्सपायरीज पर काम करना चाहिए। आज हम उसी पर चर्चा करने वाले हैं। एक छोटी सी प्रेजेंटेशन है जिसमें आपको काफी कुछ समझने का मौका मिलेगा। इसमें आपको ये भी समझने का मौका मिलेगा कि प्रीमियम कैलकुलेशन कैसे होती है, INTRINSIC VALUE क्या होती है और प्रीमियम का डिफरेंस क्या है, कैसे कैलकुलेट करते हैं, स्पेसिफिकली ऑन एन एक्सपायरी किस तरह से कार्य करना चाहिए। आइए देखते हैं कि options trading on an expiry day होती क्या है। Options trading on an expiry day, दोस्तों याद रखिएगा कि बृहस्पतिवार को एक्सपायरी होती है निफ्टी 50 की। निफ्टी की एक्सपायरी हर बृहस्पतिवार को होती है और last Thursday of the month जो होता है, जो एक मंथ का लास्ट थर्सडे, लास्ट वीक में जो थर्सडे आता है, उसमें स्टॉक ऑप्शंस की भी और निफ्टी, बैंक निफ्टी की भी एक्सपायरी होती है। अब दोस्तों याद रखना है, सबसे पहला, सबसे पहली चीज, बृहस्पतिवार को कभी भी बैगेज बुधवार का लेकर नहीं जाना है। बुधवार का बैगेज जब मैं बोल रहा हूं, कुछ लोग होल्ड करके जाते हैं, वेडनेसडे को होल्ड करके चले गए जी थर्सडे के लिए, और काफी लोग तो ऐसे होते हैं, वैसे तो 90% ऐसे लोग हैं, होल्ड करके क्यों जाते हैं? होल्ड करके तभी जाते हैं जब वो लॉसेज में होते हैं। और अगले दिन आपको ये समझ लीजिए, बृहस्पतिवार को अगर आप कॉल लेके गए, gap up हो भी गया, या गैप अगर आप पुट लेके गए gap down हो भी गया, तब भी आपको लाभ नहीं दिखता। कारण क्या होता है? क्योंकि जितनी प्रीमियम मीटिंग बुधवार रात को, यानी कि एक्सपायरी से एक रात पहले होती है, उतनी कभी और नहीं होती है। इसलिए no Wednesday baggage, do not carry forward any trade for Thursday. Wednesday को ऑप्शंस ट्रेड चुपचाप काट के जाओ ना। ऑप्शंस में बाइंग का ट्रेड है, सीई बाय कर रखा है, पीई बाय कर रखा है, तो उसको काट के जाना ही बेहतर है। ये दिन ऐसा होता है कि मेक और मार डेज, इस दिन लोग बन भी जाते हैं और खत्म भी हो जाते हैं। बृहस्पतिवार को ऐसा क्यों होता है? एक तो वॉलेटिलिटी होती है बहुत ज्यादा, वॉलेटिलिटी में फंस जाते हैं लोग। दूसरी चीज, आप लोगों को जल्दी भी तो बहुत होती है ना ट्रेड लेने की, वो भी एक इंपॉर्टेंट चीज है, कोई जल्दबाजी नहीं करनी होती इस दिन। और दोस्तों इस दिन असल चीज क्या होती है कि जो प्रीमियम्स हैं, जो अभी तक आपको कोई चीज प्रीमियम पे मिल रही थी, वो अपनी एक्चुअल वैल्यू पे या INTRINSIC VALUE पे उसको आना होता है। अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज आ गई, आप समझने की कोशिश करेंगे कि ये एक्चुअल वैल्यू और प्रीमियम का अंतर क्या है। ये समझ लीजिए कि साढ़े तीन बजे थ्री थर्टी तक आपको 330 पे एक्चुअल में एक्चुअल वैल्यू आपको दिखाई देगी किसी भी ऑप्शन की। सपोज किया अब आपने एक ऑप्शन खरीदी 22,800 की कॉल, कितने प्रीमियम दिया? तेईस रुपए। तो आपको ये पता होना चाहिए कि अगर मैं एक्सपायरी तक इसको होल्ड करता हूं तो ये कहां पे इसका ब्रेक इवन पॉइंट आएगा, जिसको कहते हैं बीईपी। ब्रेक इवन पॉइंट मतलब नो प्रॉफिट नो लॉस की स्थितियां। तो आइए देखते हैं एक्चुअल वैल्यू वर्सेस प्रीमियम में कि बीईपी क्या होता है। जब आपने बाईस आठ सौ की कॉल तेईस रुपए पे ली है तो आपको हमेशा ब्रेक इवन पॉइंट के लिए क्या करना है, कॉल ली है तो आपको ट्वेंटी टू एट हंड्रेड की जैसे कॉल है प्लस जो प्रीमियम पे किया है वो ऐड कर दीजिए। उस केस में बाईस आठ सौ तेईस, twenty two thousand eight hundred twenty three आपका ब्रेक इवन पॉइंट होगा। इसका मतलब है कि बाईस आठ सौ तेईस से नीचे अगर एक्सपायरी होती है तो आप लॉस में आते हैं। अगर बाईस आठ सौ तेईस से जितना ऊपर एक्सपायरी होगी उतना ही आप प्रॉफिट में आते हुए दिखाई देंगे। आइए जरा आप देखते हैं कि किस तरह से एक एग्जाम्पल के थ्रू देखेंगे। बाईस आठ सौ की कॉल तेईस रुपए पे, अगर एक्सपायरी हो गई निफ्टी की ट्वेंटी टू एट थर्टी पे तो उसका मतलब है कि तीस रुपए एट हंड्रेड के ऊपर तीस रुपए की वैल्यू, एट थर्टी का मतलब तीस रुपए आपका INTRINSIC VALUE या एक्चुअल वैल्यू होगी। उस केस में आपको सात रुपए का प्रॉफिट दिखेगा। सात रुपए मतलब मल्टीप्लाइड बाय फिफ्टी, क्योंकि एक लॉट पचास का है, यानी साढ़े तीन सौ रुपए, थ्री फिफ्टी रुपीज का प्रॉफिट। अब निफ्टी की एक्सपायरी होगी twenty two thousand eight hundred nineteen, तो भाई आईवी कितनी होगी आपकी, होगी नाइनटीन रुपीज, यानी कि loss of I N R four, which means दो सौ रुपया पर लॉट का लॉस, टू हंड्रेड रुपीज का लॉस पर लॉट का। बाई चांस निफ्टी की बाईस आठ सौ के नीचे एक्सपायरी हो जाती है तो कुछ लोग कहेंगे साहब उसमें तो हमको कुछ नहीं मिलेगा, जीरो हो जाएगी या माइनस। माइनस नहीं होती कभी भी, आपको, आप बायर हैं तो आपको माइनस में नहीं लेकर जाती है। उस केस में क्या करते हैं, कुछ कहेंगे साहब जीरो हो जाता है। नहीं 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 दोस्तों, आप मार्केट आपकी बहुत इज्जत करती है, मार्केट आपकी इज्जत करती है और आपको पांच पैसे जरूर देके जाती है। खैर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि बृहस्पतिवार को और क्या-क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। वॉलेटिलिटी बहुत ज्यादा होती है और लॉस कंप्लीट, कंप्लीट लॉस होने का चांस थर्सडे को बहुत ज्यादा होता है, इसलिए एक समय पर एक ही ट्रेड में एंट्री करें तो बेहतर है, मल्टीपल ट्रेड्स में एंट्री करने की जरूरत नहीं है। छोटी quantity, trade with a small quantity, preferably एक लॉट दो लॉट से ही ट्रेड करें तो बेहतर है। क्यों? इसलिए क्योंकि अगर इस ये एक ऐसा दिन है जब पूरे का पूरा कैपिटल डिप्लीट होता हुआ काफी लोगों ने देखा होगा, जो अभी इस वीडियो को देख रहे होंगे, सुन रहे होंगे, उनके साथ भी ऐसा होता हुआ कई बार हुआ होगा। तो आप जितने कम से कम लॉट्स रखेंगे, कम से कम पैसा लगाएंगे, उतना ही बेहतर है।
एवरेजिंग कभी भी नहीं की जाती, कभी भी नहीं की जाती ऑप्शंस में, और खास करके जिस दिन एक्सपायरी डे होता है उस दिन तो सोचना भी नहीं। काफी लोगों को मैंने देखा है वो कहते हैं नहीं सर वो थोड़ा सा नीचे आया था तो हमने एवरेजिंग कर लिया। दोस्तों ये याद रखिएगा, ये सबसे बड़ी गलती होती है। Biggest mistake a trader makes is averaging on lots. Lots को बढ़ाना नहीं है। अगर आपको पता चल गया कि आप लॉस में, उसको चुपचाप वहां से काटो, दूसरा कोई ट्रेड बनता है तो वो ट्रेड लेके आगे बढ़ो। एवरेजिंग कभी भी मत करना। एवरेजिंग से लोग सबसे ज्यादा बर्बाद होते हुए देखे गए हैं। कुछ फिर भी कहेंगे साहब कुछ और बेहतर हो जाए, लेस रिस्की ट्रेडर होंगे जो रिस्क लेना ज्यादा नहीं चाहते। वैसे तो ऑप्शंस में आए तो रिस्क का तो मतलब है ही। तो भाई आप अपनी उस एक्सपायरी के बजाय नेक्स्ट एक्सपायरी में करेंगे ट्रेड तो ज्यादा बेहतर रहेगा। कारण, नेक्स्ट एक्सपायरी में चांसेस ऑफ प्रॉफिट बेटर हैं इस एक्सपायरी से। कम से कम इतना तो है कि भाई इस एक्सपायरी में जो टोटल जीरो हो सकती थी आपकी कैपिटल, पूरे का पूरा जो पैसा लगाया है वो तो नहीं होगा, इतने से तो बच जाएंगे। डोंट वेट, एग्जिट फास्ट। जल्द से जल्द जब आपको दिखता है कि भाई आपका प्रीमियम आ गया, आपका टारगेट आ गया है, चुपचाप प्रॉफिट बुक करो। ज्यादा लंबे बारे में सच मत सोचो, क्योंकि बृहस्पतिवार वाले दिन प्रीमियम खत्म होने होते हैं और INTRINSIC VALUE पे आना होता है। INTRINSIC VALUE, एक्चुअल वैल्यू आपको अभी मैंने दिखाई है किस तरह से निकालते हैं। अब दोस्तों कुछ टिप्स हैं for new traders. Make money on Thursday but don't use all your capital. आप यकीन मानिए जो बड़े-बड़े लोग जिनको मैं जानता हूं वो बुधवार को या जो भी एक्सपायरी का डे होता है उससे एक दिन पहले सारे का सारा अपना विड्रॉल करते हैं। सिर्फ बहुत छोटा सा अमाउंट जिसको वो लूज करने के लिए तैयार हैं उतना ही अपने अकाउंट में रखते हैं, ट्रेडिंग अकाउंट में। कोई 2500, कोई 3000, कोई 5000 से ही कार्य करते हैं। थर्सडे वाले दिन छोटी सी कैपिटल लगाइए, प्रेफरेबली अगर जो नया बंदा है उसको, क्योंकि नए ट्रेडर्स के लिए बात कर रहा हूं, ढाई हजार तीन हजार से ज्यादा नहीं लगाना चाहिए। थर्सडेज को अगर आप बन गए तो भाई बहुत अच्छा बनेगा, लेकिन अगर आपने लूज भी किया तो 2500 3000 ही लूज होगा। उससे कम से कम आपको एक एक्सपीरियंस मिल जाएगा कि किस तरह से एक्सपायरी वाले दिन ट्रेड करते हैं। नए ट्रेडर हैं तो एक लॉट से ज्यादा एक समय पर मत ट्रेड कीजिए, उसी में देखिए क्या बनता है। और एवरेजिंग तो आपको करनी ही नहीं है। प्रॉफिट के लिए एंडलेसली वेट नहीं करना, जितनी जल्दी प्रॉफिट में आए चुपचाप लेके निकलने का, ज्यादा सोचने का नहीं है। और दोस्तों ये याद रखिएगा, ये सिर्फ और सिर्फ एक साइकोलॉजी, आप सब लोगों की, अपने दोस्तों की साइकोलॉजी के लिए बेस्ट वीडियो मेरे को लगता है मैंने बनाया है अपने दोस्तों के लिए। आपको क्या लगता है, क्या इससे आपको कोई लाभ हुआ है या होगा, वो जरूर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। अगर लाभ होता है तो मुझे बड़ी खुशी होगी और ऐसे ही और वीडियोस भी मैं बनाने की कोशिश करूंगा। लाइक कीजिएगा वीडियो को, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए। एंड my dear friends, जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को, सब्सक्राइब करना तो बनता है ना। आपकी हौसला अफजाई, आप अगर लाइक करेंगे, कमेंट करेंगे और सब्सक्राइब करेंगे तो आपकी वही मेरे लिए हौसला अफजाई होगी। शुक्रिया, thank you, नमस्कार and good luck, bye bye.